देखिए ये नाम इंडिया, हमें दिया गया है, ये एक अंग्रेजी नाम है, ये प्रभुत्व स्थापित करने की तक्नीक है, आपको ये देखना चाहिए कि जब वो अफ्रीका से गुलामों को लाए, तो बंदर गाह पर सबसे पहले उन्होंने अफ्रीकियों का नाम बदल कुकू, टूबू, नोनू, पूपो, कुछ ऐसे नाम रखे गए, अगर मैं आपको पदमनाबन कहता हूँ, तो आप ऐसे खड़े होंगे, मैं आपको कुकू कहूँ, तो आप पहली चीज होती है एक अर्थ हीन नाम देना, जिसका कोई, क्योंकि एक इनसान यादों से, इतिहास से, संस्कृती से बनता है, एक ऐसा नाम जिसका कोई संस्कृतिक आधार नहीं है, एक ऐसा नाम जिसका कोई महत्व नहीं है, एक ऐसा नाम जो आपके अंदर गर्व पैद नहीं करता, मैं आपको उस तरह का नाम दूँगा, क्योंकि ये प्रभुत्व स्थापित करने की तक्नीक है. इस देश में, दो, तीन, या शायद पांच प्रतिशत लोग अंग्रेजी भाशा बोलते हैं. लेकिन देश का नाम अंग्रेजी में हैं. इसका अंग्रेजी न बोलने वाले किसी भारती के लिए कोई मतलब नहीं है. इंडिया. भारत में एक शक्ती है. क्योंकि इसके दो पहलू हैं. जब हम कुछ बोलते हैं, तो ध्वानी पैदा होती है. अर्थ सिर्फ मानसिक होता है. उसे आप अर्थ देते हैं, है ना? हाया ना? अभी मैं कुछ बोलता हूँ. ये सिर्फ एक ध्वानी हैं. अगर आप ये भाषा नहीं जानते, तो ये सिर्फ एक ध्वानी हैं. अर्थ पस आपके दिमाग में बनता है. अर्थ का महतु कम है, ध्वानी महतु पूर्ण है. आप भारत का उचारण करके देखिए, कि आपके अंदर कैसे स्पंदन पैदा होते हैं. आप इंडिया कहकर देखिए, कि आपके अंदर कैसे स्पंदन पैदा होते हैं. दो दिनों के लिए इसे अपना जब बना लिजे, एक दिन आप सिर्फ इंडिया, इंडिया, इंडिया कहिए, अगले दिन बस भारत, भारत, भारत कहिए, बस देखिए कि आपके सिस्टम के साथ क्या करता है, फिर आप तै कीजिए, इसे बहुत नजदीकी से देख कर ध्वनी और आकार के विज्ञान की गहरी समझ के साथ किया गया था, ध्वनी और आकार के विज्ञान से मेरा मतलब है, हर ध्वनी से एक आकार जुड़ा होता है, अगर आप किसी ध्वनी को एक ओसेलो स्कोप में डालते हैं, तो ये हमें एक विशेश पैटर्न देता है, जो एक आक तो हर ध्वनी में एक आकार नहित है, हर आकार में ध्वनी नहित है, तो किस तरह के ध्वनियों का मानव प्रणाली पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है? उन्हें हमने मंत्र कहा, भारत एक मंत्र है, भारतम और भी बहतर है, पर उत्तर में ये स्विकार नहीं होगा, इसका भारतम् महाभारतम् वंगानर्मदपुन्यतिर्तम् सिंदु सरस्वतिकावेरी जीवनकारण मूलतत्वं नदिराष्ट्रस्यमहाम्रतम् वारतम् भारतम् महाभारतम् वंगानर्मदपुन्यतिर्तम् सिंदु सरस्वतिकावेरी जीवनकारण मूलतत्वं नदिराष्ट्रस्यमहाम्रतम् वारतम् अरतम् महाभारतम् वंगानर्मदपुन्यतिर्तम् सिंदु सरस्वतिकावेरी जीवनकारण मूलतत्वं नदिराष्ट्रस्यमहाम्रतम् वारतम् वारतम् महाभारतम् दंगानर्मदपुन्यतिर्तम् जिन्दु सरस्वति कावेवी जीवनकार्ण मूरतत्वं नदिराश्त्रस्य महामृतं भारतं भारतं महावारतं भंगानर्मत पुन्यतिकं जिन्दु सरस्वति कावेवी जीवनकार्ण मूरतत्वं नदिराश्त्रस्य महामृतं भारतं